हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. समय हो चला है झारखंड की खबरों को जानने का, तो चलिए जानते हैं आज की झारखंड की 25 मुख्य बड़ी खबरों को।
झारखंड के बारहवें मुख्यमंत्री बने चंपई सोरेन, विधायक लोबिन ने झामुमो छोड़ी। महागठबंधन के सैंतीस एमएलए हैदराबाद पहुंचे। पाँच फरवरी को चंपई सरकार का फ्लोर टेस्ट। झारखंड में चंपई सोरेन के झारखंड के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद झामुमो, कांग्रेस और राजद गठबंधन के सैंतीस विधायक तेलंगाना पहुंच गए हैं। रांची से चार्टर्ड फ्लाइट से विधायक हैदराबाद पहुंचे। इन्हें हैदराबाद के जो है लियोनिया रिसोर्ट में ठहराया गया है। इधर झारखंड से सोरेन की पार्टी जेएमएम में बगावत शुरू हो गई है। साहिबगंज जिले के बोरियो विधानसभा क्षेत्र से जेएमएम विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है। वहीं बिशुनपुर से जेएमएम विधायक चमरा लिंडा भी नाराज बताए जा रहे हैं। झारखंड के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने शुक्रवार दोपहर बारह बज के बीस मिनट पर जो है चंपई सोरेन को झारखंड के बारहवें सीएम के तौर पर शपथ दिलाई। चंपई के साथ कांग्रेस के आलमगीर आलम और राजद के सत्यानंद भोक्ता ने मंत्री पद की शपथ ली। नई सरकार पांच फरवरी को बहुमत साबित करेगी। चंपई सोरेन सरकार की पहली कैबिनेट की बैठक में तीन प्रस्तावों पर लगी मुहर। पांच और छह फरवरी को विशेष सत्र में होगा बहुमत परीक्षण। सियासी घमासान के बीच झारखंड की गद्दी को संभालने में सफल रहे चंपई सोरेन ने राजभवन में शपथ लेने के बाद झारखंड मंत्रालय में अपने दो सहयोगी मंत्रियों के साथ कैबिनेट की पहली बैठक की। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की इस बैठक में पाँच और छह फरवरी को विशेष सत्र बुलाने का निर्णय लिया गया। उसी दिन सत्ता पक्ष के द्वारा विधानसभा में अपना बहुमत साबित किया जाएगा। वहीं राज्यपाल का अभिभाषण होने के बाद वाद विवाद के बीच सरकार द्वारा बहुमत साबित करने की तैयारी की गई है। चंपई सोरेन के नेतृत्व में हुई कैबिनेट की बैठक में तीन प्रस्तावों पर मुहर लगी है। कैबिनेट सचिव वंदना डाडल ने मीडिया कर्मियों को जानकारी देते हुए कहा है कि राजीव रंजन को महाधिवक्ता बनाने के प्रस्ताव पर भी मुहर लगी है। इसके अलावा हेमंत सोरेन सरकार में नौ से उनतीस फरवरी तक बुलाए गए बजट सत्र को विलोपित किया गया है। हेमंत सोरेन को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका, इधर ED ने पांच दिनों के रिमांड पर लिया। पूर्व CM hemant soren के रिमांड पर फैसला आ गया है। उन्हें पांच दिन के लिए ED के रिमांड पर भेज दिया गया है। दरअसल ED ने दस दिन की रिमांड मांगी थी, लेकिन कोर्ट ने पांच दिन की ही रिमांड स्वीकार की है। इससे पहले गुरुवार को भी सीएम हेमंत को पीएमएलए कोर्ट में पेश किया गया था, जहां दो घंटे तक बहस चली थी। इसके बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। वहां से उन्हें न्यायिक हिरासत में होटवार जेल भेज दिया गया था। रिमांड की अवधि आज जो है शनिवार से शुरू होगी। इधर हेमंत सोरेन को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने उनकी गिरफ्तारी को चुनौती वाली याचिका पर सुनवाई करने से साफ मना कर दिया है। कोर्ट ने कहा है कि पहले आपको हाई कोर्ट जाना चाहिए था। कोर्ट ने बड़ी टिप्पणी की है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि अदालतें सभी के लिए खुली है, हाई कोर्ट संवैधानिक अदालत है। यदि हम एक व्यक्ति को अनुमति देंगे तो हमें सभी को देनी होगी। ऐसे में यह हेमंत सोरेन के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है।
राज्यपाल ने विधानसभा का विशेष सत्र आहूत करने की दी मंजूरी। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने विधानसभा का विशेष सत्र 5 फरवरी से आहूत करने की मंजूरी प्रदान कर दी है। सत्र की शुरुआत 5 फरवरी को 11 बजे सुबह से होगा। विशेष सत्र दो दिन 5 व 6 फरवरी को आहूत होगा। पहले दिन चंपई सोरेन सरकार बहुमत साबित करेगी। इस संबंध में राजभवन सचिवालय की ओर से आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि शुक्रवार को ही कैबिनेट की बैठक में इस पर फैसला लिया गया था। तेईस फरवरी से शुरू हो सकता है विधानसभा का बजट सत्र। झारखंड सरकार के विशेष सत्र में बहुमत साबित करते ही तुरंत झारखंड विधानसभा का बजट सत्र आहूत कर सकती है। शुक्रवार की कैबिनेट में पूर्व निर्धारित 9 फरवरी से 29 फरवरी तक आहूत बजट सत्र कराने के निर्णय को विलोपित करने का फैसला लिया था। इसके बाद झारखंड में विधानसभा का बजट सत्र कब आहूत होगा, इस पर चर्चा चल रही है। आधिकारिक सूत्रों के अनुसार बजट सत्र तेईस फरवरी से आहूत हो सकता है, जिसका समापन पाँच मार्च को किया जाएगा। लोकसभा चुनाव को लेकर आचार संहिता भी लगने वाली है। ऐसे में राज्य सरकारों को पहले से ये डेडलाइन दे दिया गया है कि वे समय रहते बजट सत्र का आयोजन कर सारी कार्यवाही पूरी करें। आगामी वित्त वर्ष 2024-25 के लिए बजट भी इस दौरान पेश किया जाएगा। खबरों में आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। इन्हें अपने लोगों से डर, विधायकों को हैदराबाद ले जाने पर बोले बाबूलाल मरांडी। झारखंड में सियासी उठापटक के बीच झारखंड मुक्ति मोर्चा गठबंधन के 40 विधायक हैदराबाद पहुंच गए हैं। वहीं नए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के नए सीएम बनने पर झारखंड बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने बधाई दी है। साथ ही उन्होंने इस सियासी घमासान पर गठबंधन के विधायकों को झारखंड से बाहर ले जाने पर तंज कसा है। बाबूलाल मरांडी ने मीडिया से बातचीत में कहा है कि हम कैसे बता सकते हैं कि वो मेजोरिटी पाल लेंगे। उनके भीतर जो भय का माहौल है वो समझ से परे है। ये किससे डर रहे हैं, जबकि उनकी सरकार है, पूरा शासन तंत्र उनके पास है। उन्हें अपने लोगों से डर है। हमको लग रहा है विधायक उनके साथ नहीं है, इसलिए यहाँ से हैदराबाद ले गए, वरना क्यों ले जाएंगे। अपने विधायकों से डर है, हम सरकार बनाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं। कैबिनेट मीटिंग के बाद मीडिया से मुखातिब सीएम चंपई सोरेन ने हेमंत सोरेन को बताया योद्धा। मुख्यमंत्री बनने के बाद शुक्रवार को सीएम चंपई सोरेन पहली बार मीडिया से मुखातिब हुए। उन्होंने हेमंत सोरेन को योद्धा बताया। चंपई सोरेन ने कहा है कि हेमंत सोरेन ने पिछले चार सालों में जो कामकाज किया है उसे हम आगे बढ़ाएंगे। कोरोना जैसी महामारी और विषम परिस्थिति में भी हेमंत सोरेन ने बेहतर ढंग से नेतृत्व किया। उन्होंने सूझबूझ के साथ सरकार चलाई। यहाँ के आदिवासियों की बुनियादी सवाल को उन्होंने उठाया और मजबूत किया। सीएम चंपई ने कहा है कि यह सरकार ग्रामीण क्षेत्र से लेकर शहरी क्षेत्र तक को विकास की योजनाओं से सालों तक दूर रखा गया, लेकिन हेमंत सोरेन ने इस दिशा में काम किया। हम उन योजनाओं और काम को और तेजी से आगे बढ़ाएंगे ताकि दोनों क्षेत्र और हर वर्ग को लाभ मिले। सभी क्षेत्रों को ध्यान में रखते हुए जनहित में काम करेंगे। हेमंत सोरेन से मिलने जाने के सवाल पर उन्होंने कहा कि वह युवा सम्राट कर्मवीर हैं, उन्होंने विकास को गति दी है, हम उनसे जरूर मिलेंगे।
बीजेपी ने झारखंड सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की, राहुल गांधी का भाजपा पर आरोप। कांग्रेस नेता राहुल गांधी के नेतृत्व में चल रही भारत जोड़ो न्याय यात्रा अब झारखंड पहुंच गई है। कांग्रेस नेता ने आरोप लगाया है कि बीजेपी ने लोगों द्वारा चुनी गई झारखंड सरकार को अस्थिर करने की कोशिश की, लेकिन इंडिया गठबंधन इस साजिश के खिलाफ खड़ा हो गया और इस लोकप्रिय जनादेश को चुराने नहीं दिया। इस अवसर पर नवनियुक्त मुख्यमंत्री चंपई सोरेन भी मौजूद रहे। सभा को संबोधित करते हुए राहुल गांधी ने आरोप लगाया है कि बीजेपी के पास धन बल और जांच एजेंसियां हैं, लेकिन कांग्रेस उनसे डरती नहीं है। उन्होंने कहा कि वह बीजेपी की विभाजनकारी विचारधारा के खिलाफ लड़ते रहेंगे। राहुल गांधी ने कहा कि उनकी पिछली भारत जोड़ो यात्रा आरएसएस और बीजेपी के विभाजनकारी एजेंडे के खिलाफ थी, लेकिन भारत जोड़ो न्याय यात्रा देश के लोगों के लिए न्याय मांगने के लिए निकाली जा रही है। नए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के प्रधान सचिव बने विनय चौबे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के प्रधान सचिव के तौर पर विनय चौबे को नियुक्त किया गया है। इसे लेकर झारखंड सरकार के कार्मिक, प्रशासनिक सुधार एवं राज्य भाषा विभाग की ओर से एक अधिसूचना जारी किया गया है, जिसमें लिखा है कि विनय कुमार चौबे को अगले आदेश तक मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव झारखंड के पद पर नियुक्त एवं पदस्थापित किया जाता है। गौरतलब है कि वरिष्ठ झामुमो नेता चंपई सोरेन ने शुक्रवार को मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। राजभवन में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने चंपई सोरेन को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई। झारखंड में शुक्रवार से ही चंपई सरकार स्थापित हो गई। चंपई सोरेन के साथ आलमगीर आलम ने उप मुख्यमंत्री और सत्यानंद भोक्ता ने मंत्री पद की शपथ ली। मनरेगा कर्मियों ने नियमितीकरण की मांग को लेकर जंतर मंतर में किया प्रदर्शन। अखिल भारतीय मनरेगा कर्मचारी महासंघ नई दिल्ली के आह्वान पर दिल्ली के जंतर मंतर में भारत के विभिन्न राज्यों से चार लाख मनरेगा कर्मियों ने स्थायीकरण, समान काम, समान वेतन, ग्रेड आदि मांगों को लेकर प्रदर्शन किया, जिसमें झारखंड प्रदेश से भी हजारों की संख्या में इस कार्यक्रम में मनरेगा कर्मियों ने भाग लिया। देश भर के मनरेगा कर्मियों ने कहा कि विगत सत्रह वर्षों से हम लोग मनरेगा में कार्य कर रहे हैं, लेकिन अभी तक हम लोगों को सरकार अस्थायी नहीं कर पाई है। अखिल भारतीय मनरेगा कर्मचारी महासंघ के राष्ट्रीय महासचिव चितानंद कश्यप ने कहा है, इतने लंबे समय से कार्य करने के बावजूद हमें स्थायी नहीं किया जा रहा है। सरकार को चाहिए कि जल्द मनरेगा कर्मियों का स्थायीकरण करे। वहीं महेश सोरेन ने कहा है कि लगातार मनरेगा में कई संशोधन किए जा रहे हैं, लेकिन मनरेगा कर्मियों के हितों में आज तक किसी सरकार ने संशोधन नहीं किया है। सरकार को चाहिए कि मनरेगा कर्मियों को सेवा नियमितीकरण करने के लिए उनकी नियमावली में केंद्र स्तर से संशोधन कर भारत के सभी मनरेगा कर्मियों को समान काम, समान वेतन, ग्रेड पे और स्थायीकरण करने की कार्रवाई करनी चाहिए। 6 फरवरी से आम लोगों के लिए खोला जाएगा राजभवन उद्यान। झारखंड राजभवन उद्यान आम लोगों के लिए 6 फरवरी 2024 से खोला जा रहा है। उद्यान 12 फरवरी तक सुबह 10 बजे से दोपहर 3 बजे तक खुला रहेगा। कोई भी व्यक्ति सुबह 10 बजे राजभवन के गेट नंबर 2 से अपना रजिस्ट्रेशन व सुरक्षा जांच कराकर दिन के 1 बजे तक ही अंदर प्रवेश कर सकेंगे। प्रवेश पूरी तरह से निःशुल्क होगा।
सीएम चंपई के अधीन होंगे संसदीय कार्य विभाग को छोड़कर अन्य सभी विभाग। आलमगीर को ये जिम्मेदारी। झारखंड की नई कैबिनेट में कार्यों का बंटवारा होना शुरू हो गया है। फिलहाल सीएम चंपई सोरेन के अधीन संसदीय कार्य विभाग को छोड़कर अन्य सभी विभाग होंगे। वहीं मंत्री आलमगीर आलम को संसदीय कार्य विभाग सौंपा गया है। इस बाबत अधिसूचना जारी कर दी गई है। गिरिडीह के बेंगाबाद में टैंकर की चपेट में आने से ऑटो चालक की मौत। गिरिडीह के बेंगाबाद थाना इलाके के महुआर में शुक्रवार दोपहर ईंधन टैंकर की चपेट में आने से ऑटो चालक की मौत हो गई। मृतक अधीर चौधरी इस थाना क्षेत्र के छाताबाद गांव का रहने वाला था और महुआर के समीप रोड से गुजर रहा था। इसी दौरान विपरीत दिशा से तेज गति से आ रही एक ईंधन टैंकर की चपेट में आ गया, जिससे मौके पर ही उसकी मौत हो गई। घटना के बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने मेन रोड को जाम कर दिया और मृतक के परिजनों को मुआवजा देने की मांग करने लगे। जानकारी मिलने के बाद पुलिस भी घटनास्थल पर पहुंची और लोगों को समझा बुझाकर हटाने के प्रयास में लगी, लेकिन ग्रामीण बगैर मुआवजा और टैंकर चालक के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की मांग पर अड़े थे। जानकारी के अनुसार मृतक तीन बच्चों का बाप है और पूरे परिवार के भरण पोषण की जिम्मेवारी उसी पर था। ऑटो चलाकर ही परिवार का भरण पोषण करता था। इस बीच अधीर चौधरी के मौत की जानकारी मिलने के बाद परिजनों में भी कोहराम मच गया। झारखंड में 346 पुलिस इंस्पेक्टर इधर से उधर, तीन साल से एक ही जिले में थे तैनात। झारखंड में 346 पुलिस इंस्पेक्टरों का तबादला एक साथ किया गया है। इसको लेकर झारखंड पुलिस मुख्यालय ने निर्देश जारी कर दिया है। मुख्यालय ने निर्वाचन आयोग के निर्देश पर 346 पुलिस पदाधिकारियों का तबादला किया है। ये वो अधिकारी हैं जो तीन साल से एक ही जिले में तैनात थे। रिम्स में इलाजरत कैदी की हुई मौत। रिम्स में एक कैदी की मौत हो गई है। मृतक कैदी का नाम रवि स्वर्णकार है। मृतक कैदी 22 दिसंबर से रिम्स में इलाजरत था। बैंक पेंशनर 4 फरवरी को दिल्ली के जंतर मंतर में करेंगे धरना प्रदर्शन। All India Punjab National Bank pensioner and retire association के बैनर तले व बैंक पेंशनर 4 फरवरी को अपनी विभिन्न मांगों को लेकर नई दिल्ली के जंतर मंतर में धरना प्रदर्शन करेंगे। संघ के महासचिव एस हरन प्रसाद सिंह ने बताया है कि 1986 से पेंशन संशोधन नहीं होने की वजह से पेंशनर काफी आक्रोशित है। उन्होंने कहा है कि 1986 में पेंशन इस शर्त पर शुरू की गई थी कि पेंशन जो है अपडेशन सहित सभी शर्तें आरबीआई पेंशन योजना की तर्ज पर होगी। बीजेपी विधायक दल की बैठक, बाबूलाल ने कहा हेमंत सरकार के रास्ते पर ना चले चंपई। बीजेपी विधायक दल की बैठक में प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने नए सीएम चंपई सोरेन को नसीहत देते हुए कहा है कि वे जनहित में निर्णय लेते हुए जनता की भलाई के लिए काम करें। साथ ही उन्होंने सोरेन को मुख्यमंत्री बनने पर शुभकामनाएं दी हैं। बैठक के बाद नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बावरी ने कहा है कि चंपई सोरेन के परिवार में आज उत्सव का माहौल है। यह अवसर उन्हें राज्य में व्याप्त जो है सत्ता संपोषित भ्रष्टाचार के खिलाफ बीजेपी की लड़ाई के कारण मिला है। कहा है कि परिवारवाद के खिलाफ बीजेपी की लड़ाई ने उन्हें यह अवसर दिया है, इस कारण वे राज्य के सर्वोच्च पद पर बैठ पाए हैं। बावरी ने कहा है कि उन्हें इस अवसर का उपयोग राज्य की जनता की सेवा के लिए काम करना चाहिए। कहा है कि चंपई सोरेन सरकार को हेमंत सरकार की प्रतिछाया नहीं बननी चाहिए।
भारत जोड़ो न्याय यात्रा, राहुल गांधी पहुंचे पाकुड़, सीएम चंपई सोरेन ने किया स्वागत। पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के तहत पाकुड़ पहुंच गए हैं। इस दौरान राज्य के सीएम चंपई सोरेन ने उनका स्वागत किया। यहां उन्होंने एक जनसभा को संबोधित किया। मंच पर उनके साथ सीएम सोरेन के साथ राज्य के कैबिनेट मंत्री आलमगीर आलम, कांग्रेस के झारखंड प्रभारी गुलाम अहमद मीर भी मौजूद रहे। मंच के आसपास सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। बता दें कि झारखंड कांग्रेस ने राहुल गांधी की न्याय यात्रा को पार्टी के लिए संजीवनी बताया है। संताल प्रगना में कोई आदिवासी नेता सीएम के योग्य नहीं था क्या? लोबिन हेम्ब्रम। दिसोम गुरु शिबू सोरेन का संथाल प्रगना कार्य क्षेत्र रहा है। संताल प्रगना से ही उनकी पहचान बनी और संथाल क्षेत्र से ही वह चुनकर एमपी एमएलए बने हैं। शिबू सोरेन हो या उनके पुत्र निवर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, संताल प्रगना के आदिवासी भाई बहनों ने ही इस सोरेन परिवार को आगे बढ़ाया है। लेकिन जब कुछ भी देने की बात आती है तो यह सोरेन परिवार संथाल प्रगना की उपेक्षा कर देता है। संताल प्रगना में सीएम बनने की योग्यता रखने वाला कोई आदिवासी नेता नहीं था क्या, जो कोल्हान क्षेत्र से लाकर थोप दिया गया। उक्त बातें झारखंड मुक्ति मोर्चा के बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम शुक्रवार को अपने विधानसभा क्षेत्र में मीडिया से बात करते हुए कही। उन्होंने कहा कि मैंने कई बार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिलकर कहा था कि इन बाहरी लोगों के चक्कर में नहीं फंसो, मगर उल्टे हम ही को कहते आप उल्टा पुल्टा बयान देकर सरकार की छवि खराब करते हैं। सीएम साहब जेल चले गए, इसका हमें दुख है, मगर मेरी बात को समय रहते मान लेते तो आज यह दिन देखना नहीं पड़ता। पाँच फरवरी को झारखंड विधानसभा में होगा फ्लोर टेस्ट, सीएम चंपई साबित करेंगे बहुमत। झारखंड विधानसभा में पाँच फरवरी को विधायकों का फ्लोर टेस्ट होगा। इस दौरान सीएम चंपई बहुमत साबित करेंगे। शुक्रवार को शपथ ग्रहण के तुरंत बाद मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने तीन बड़े फैसले लिए। प्रोजेक्ट भवन में आयोजित कैबिनेट की बैठक में तीन अहम प्रस्तावों पर मुहर लगी। हेमंत सोरेन सरकार ने नौ से उनतीस फरवरी के बीच बजट सत्र बुलाया था, इसे विलोपित कर दिया गया है। अब पाँच और छह फरवरी को झारखंड विधानसभा का विशेष सत्र बुलाया गया है। इसी दौरान चंपई अपने विधायकों को परेड कराएंगे। राजीव रंजन को फिर महाधिवक्ता नियुक्त किया गया है। कैबिनेट सचिव वंदना दादल ने यह जानकारी दी। हैदराबाद नहीं जाना चाहते थे कांग्रेस के कई विधायक, मनाने के लिए प्रभारी पहुंचे गेस्ट हाउस। कांग्रेस के ज्यादातर विधायक चाहते हैं कि मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के मंत्रिमंडल विस्तार में पार्टी के नए चेहरों को मौका दिया जाए। शुक्रवार को इसे लेकर बड़े पैमाने पर पार्टी विधायकों की नाराजगी भी सामने आई। ऐसे विधायक हैदराबाद जाने को तैयार नहीं थे। सुबह जैसे ही यह सूचना कांग्रेस नेतृत्व को मिली तो विधायकों को मनाने के प्रयास आरंभ हो गए। विधायकों का कहना था कि वे गठबंधन के साथ हैं। चंपई सोरेन सरकार के बहुमत परीक्षण के दौरान वे सरकार के पक्ष में मतदान करेंगे। वे शीर्ष नेतृत्व का हर आदेश मानने को तैयार हैं, लेकिन नेतृत्व उनकी बातों पर गौर करे। स्थिति को संभालने और विधायकों को मनाने के लिए जो प्रदेश कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर को स्टेट गेस्ट हाउस आना पड़ा।
शिबू सोरेन फैमिली का घूर पैंच और परिवार के बाहर चली गई सत्ता की बागडोर। राजनीति में परिवारवाद बहस का विषय जरूर रहा है, लेकिन इसका असर झारखंड के शिबू सोरेन के परिवार पर कभी नहीं पड़ा। शिबू सोरेन के परिवार के हाथों में अब तक पांच बार झारखंड सीएम की कमान रही है, जिसमें तीन बार शिबू सोरेन स्वयं और दो बार उनके पुत्र हेमंत सोरेन झारखंड के मुख्यमंत्री बने। लेकिन इस बार परिस्थिति कुछ ऐसी बनी कि जेएमएम के सबसे बड़ी पार्टी होते हुए भी सत्ता परिवार के बाहर चली गई। हालांकि शिबू सोरेन के छोटे बेटे बसंत सोरेन को डिप्टी सीएम बनाए जाने की चर्चा थी, लेकिन वह भी संभव नहीं हो सका और सत्ता की पूरी कमान शिबू सोरेन परिवार के हाथों से बाहर ही रहेगी। चाईबासा के अगरिया गांव में एक एकड़ में लगे अफीम पोस्ता की खेती को किया गया नष्ट। नक्सलियों के संरक्षण में खुलेआम पोस्ता की खेती की जा रही है। इसका ताजा उदाहरण शुक्रवार को पश्चिमी सिंहभूम जिले के बंदगांव प्रखंड के टेबो थाना क्षेत्र के अगरिया गांव के जंगल में देखने को मिला है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर जिला पुलिस के आदेश पर टेबो पुलिस ने शुक्रवार को अफीम पोस्ता की खेती के विरुद्ध अभियान चलाया। जागरूकता अभियान टेबो थाना प्रभारी सुबोध सिंह मुंडा के नेतृत्व में एक एकड़ में लगे अफीम की खेती को नष्ट किया गया। इसके बाद थाना प्रभारी ने ग्रामीणों के साथ एक बैठक कर लोगों को चेतावनी दी है कि अगर कोई व्यक्ति या असामाजिक तत्व उस कार्य को करता है या फिर इस कार्य से जुड़े हुए हैं तो पुलिस से तुरंत संपर्क करे। अफीम की खेती के बारे में अगर किसी सरकारी कर्मचारी, पंचायत सदस्य, पंचायत प्रधान एवं ग्राम सभा सदस्य को पता चले तो तुरंत इसकी सूचना दे। उन्होंने बताया कि अफीम की खेती करने वालों पर दस वर्ष की सजा और एक लाख का जुर्माना तथा कारोबार करने या आर्थिक सहायता प्रदान करने वालों पर बीस वर्ष की सजा और दो लाख का जुर्माना का प्रावधान है। सूखे से परेशान झारखंड को नहीं मिली केंद्र से राशि, सांसद दीपक प्रकाश के सवाल पर मंत्री ने दिया ये जवाब। सूखे से परेशान झारखंड को इस मद में केंद्र से राशि क्यों नहीं मिल रही? राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश के इस सवाल के जवाब में केंद्रीय कृषि एवं कल्याण राज्य मंत्री कैलाश चौधरी ने शुक्रवार को सदन में बताया है कि जब भी किसी जो है राज्य में सूखा या कोई आपदा आती है तो केंद्र सरकार उस राज्य को मदद करती है। इसके तहत केंद्र राज्य को एसडीआरएफ के माध्यम से राशि देती है। झारखंड को भी सूखे और अन्य आपदा के समय एसडीआरएफ के माध्यम से राशि दी जाती है, लेकिन अब तक झारखंड सरकार की ओर से आपदा कोष से मदद की मांग नहीं की गई है, इसलिए इस मद में केंद्र की ओर से कोई मदद नहीं की गई है। धनबाद के तोपचांची में अबुआ आवास में भ्रष्टाचार के विरोध में दिया धरना। धनबाद के तोपचांची प्रखंड कार्यालय के मुख्य द्वार पर शुक्रवार को एक दिवसीय धरना प्रदर्शन किया गया। प्रदर्शन कर रहे लोगों ने बताया कि अबुआ आवास में भ्रष्टाचार को लेकर यह प्रदर्शन किया जा रहा है। अबुआ आवास की सूची का चयन गलत लाभुकों का किया गया है। सूची में नाम वैसे लोगों का है जो आहारता को पूरा नहीं करता है। धनबाद जिला के सभी प्रखंडों का सूची मनमाना तरीका से बनाया गया है। इस धरना का नेतृत्व जिला परिषद की उपाध्यक्ष सरिता देवी ने किया। कार्यक्रम का संचालन सदानंद महतो ने किया। इस कार्यक्रम में आजसू पार्टी के जिला अध्यक्ष मंटू महतो ने कहा है कि यह सूची जो है कार्यालय में बैठकर बनाया गया है। यह सूची ग्राम सभा में बनता तो गरीबों को मिलता। वही सांसद प्रतिनिधि सुभाष रवानी ने कहा है कि सत्तर प्रतिशत सूची अवैध तरीके से बनाए गए हैं।
चक्रधरपुर में ट्रेन की चपेट में आने से ट्रैक मेंटेनर की मौत, सुरक्षा पर उठ रहे सवाल। दक्षिण पूर्व रेलवे चक्रधरपुर रेल मंडल के राजखरसावां के पंडा साली संजय पुलिस थर्ड लाइन पर ऑन ड्यूटी ट्रैक जो है मेंटेनर तपन कुमार विश्वास की ट्रेन की चपेट में आने से घटनास्थल पर ही मौत हो गई। इस दर्दनाक घटना से चक्रधरपुर रेल मंडल में शोक की लहर दौड़ गई। इस घटना के बाद से जो है सुरक्षा पर भी सवाल उठने लगा है।
हेमंत सोरेन की जान को खतरा, ED कोर्ट से किया आग्रह, दिन में हो पूछताछ, रात को होटवार जेल में रखा जाए। ED के आग्रह को देखते हुए ED के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की कोर्ट ने जमीन घोटाला मामले में आरोपी हेमंत सोरेन को पूछताछ के लिए पाँच दिनों की रिमांड ED को दी है। लेकिन रिमांड अवधि के दौरान रात में हेमंत सोरेन की सुरक्षा को लेकर एक पिटीशन ED कोर्ट में महाधिवक्ता राजीव रंजन की ओर से दायर की गई है, जिसमें कहा गया है कि सुरक्षा के दृष्टिकोण से रिमांड अवधि के दौरान हेमंत सोरेन पर पूरा कंट्रोल ED को नहीं दिया जाना चाहिए। ED के पास हेमंत सोरेन की जान का खतरा है। ED के पास सुरक्षा नाम की कोई चीज नहीं है। ED खुद की सुरक्षा के लिए दूसरों पर निर्भर है। जेल परिसर की अपनी सुरक्षा व्यवस्था होती है, इसलिए रिमांड अवधि में ED हेमंत सोरेन से दिन में पूछताछ करे, इसमें कोई आपत्ति नहीं है, लेकिन रात में हेमंत सोरेन को बिरसा मुंडा जेल में रखा जाए। हेमंत सोरेन की ओर से दिए गए इस दलील का ED की ओर से हाईकोर्ट के वरीय अधिवक्ता अनिल कुमार ने विरोध करते हुए कहा है कि रिमांड में दो तरह की कस्टडी नहीं होती है, आधी आधी कस्टडी नहीं हो सकती, या तो हेमंत सोरेन को न्यायिक हिरासत में जेल में रखा जाए या रिमांड के दौरान उनसे पूछताछ के लिए पूरा कंट्रोल ED को दिया जाए। किसी से अनुसंधान में क्या पूछना है और कब तक पूछना है या कोई और तय नहीं कर सकता। कोर्ट ने दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद इस पर फैसले के लिए शनिवार की तिथि निर्धारित की है। आदिवासी एकता महारैली आयोजन की सफलता के लिए मोरहाबादी में पहान ने किए अनुष्ठान। आदिवासी एकता महारैली की सफलता के लिए रांची के मोरहाबादी में पहान बहादुर मुंडा ने शुक्रवार को आदिवासी परंपरा के अनुसार विभिन्न अनुष्ठान किए। बता दें कि रैली का आयोजन 4 फरवरी को मोरहाबादी मैदान में होना है। रैली का आयोजन बीजेपी और आरएसएस की आदिवासी विरोधी नीतियों के खिलाफ किया जा रहा है। इस अवसर पर पहान बहादुर मुंडा ने कहा कि आदिवासी परंपरा में यह अनुष्ठान सिर्फ आदिवासी समुदाय के लिए नहीं बल्कि संपूर्ण मानव जाति और प्रकृति की रक्षा के लिए होता है। कहा है कि रैली का आयोजन आदिवासी परंपरा और नीतियों के अनुसार होगा। सीएम चंपई सोरेन पहुंचे झारखंड मंत्रालय, लौटी रौनक, हुआ स्वागत। झारखंड में नए सरकार के गठन के साथ ही झारखंड मंत्रालय में रौनक लौट गई। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के सचिवालय पहुंचते ही अधिकारी और कर्मियों ने उनका स्वागत किया। वह सीधे डेढ़ बजे प्रोजेक्ट भवन स्थित अपने कार्यालय में चले गए। सचिवालय में मुख्य सचिव एल खियांगते सहित सभी विभागों के सचिव, वरीय पदाधिकारियों व कर्मचारियों ने सीएम का स्वागत किया और गुलदस्ते भी दिए। सचिवालय पहुंचने से पहले सीएम ने सिद्धो कान्हू उद्यान परिसर स्थित शहीद सिद्धो कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि भी दिया। इस मौके पर मंत्री आलमगीर आलम और सत्यानंद भोक्ता भी मौजूद थे।
जेल में बंद निलंबित चीफ इंजीनियर वीरेंद्र राम के सीए मुकेश मित्तल की अग्रिम जमानत याचिका पर हाईकोर्ट में दोनों पक्षों की सुनवाई पूरी, आदेश सुरक्षित। मनी लॉन्ड्रिंग में ग्रामीण कार्य विभाग के निलंबित मुख्य अभियंता वीरेंद्र राम केस से जुड़े सीए मुकेश मित्तल की अग्रिम जमानत याचिका की सुनवाई झारखंड हाईकोर्ट में शुक्रवार को हुई। मामले में दोनों पक्षों की सुनवाई पूरी हो गई। इसके बाद हाईकोर्ट के न्यायमूर्ति सुजीत नारायण प्रसाद की कोर्ट ने मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया। ED की ओर से हाईकोर्ट के अधिवक्ता ए के दास ने पैरवी की। दरअसल मुकेश मित्तल पर वीरेंद्र राम की काली कमाई के लगभग चौदह करोड़ रुपए को सफेद करने का आरोप है। इसके एवज में उसे मोटी रकम कमीशन के रूप में मिलती थी। इसके लिए उसने जो अपने कर्मचारियों के बैंक खातों का इस्तेमाल किया था। धनबाद में चार फरवरी को झामुमो स्थापना दिवस समारोह, शिबू सोरेन, सीएम चंपई सोरेन होंगे शामिल। झारखंड मुक्ति मोर्चा के बावनवें स्थापना दिवस पर रणधीर वर्मा स्टेडियम गोल्फ ग्राउंड में आयोजित होने वाली आम सभा को लेकर झामुमो धनबाद जिला समिति द्वारा जिला कार्यालय कुरमीडी में प्रेस वार्ता का आयोजन किया गया। केंद्रीय कार्य समिति सदस्य अमितेश सहाय ने कहा है कि झामुमो का बावनवां स्थापना दिवस हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी हम सभी कार्यकर्ता पूरे जोश के साथ मनाएंगे। हम सभी को इस बात का मलाल रहेगा कि उक्त कार्यक्रम में संगठन के केंद्रीय कार्यकारी अध्यक्ष सह पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन शामिल नहीं हो पाएंगे। राज्य के साथ देश ने देखा है कि किस तरह केंद्र सरकार केंद्रीय एजेंसियों का दुरुपयोग कर रही है। साथ ही हम लोगों ने भी देखा है कि राजभवन संविधान के मूल्यों को दरकिनार कर एवं केंद्र सरकार के इशारे पर बहुमत प्राप्त महागठबंधन को सरकार बनाने का न्योता नहीं दे रही थी। राज्य और देश की सजग जनता के विरोध के आगे राजभवन को भी झुकना पड़ा। अंततः सत्य की जीत हुई और पुनः मुख्यमंत्री चंपई सोरेन जी के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार राज्य स्थापित हुई है।